राखी भविश्य पुरान की कथा भविश्य पुरान की एक कथा के अनुसार एक बार देवता और डैत्योक दानवोग में 12 वर्षों तक युद्ध हुआ परंतु देवता विजरी नहीं हुए इंद्र हार के भाई सिद्धू, खी होकर देव गुरु ब्रहस्पती के पास विमर्ष हेतू गए गुरु ब्रहस्पती के सुझाव पर इंद्र की पत्मी महरानी शची ने श्रावन शुक्ल पूर्नीमा के दिन विधी विधान से व्रत करके रक्षा सूत्र तयार किये और स्वास्थिवाचन के साथ ग्रहमन की उपस्तिती में इंद्रानी ने वह सूत्र इंद्र की दाहिनी कलाई में बांधा जिसके फल्स्वरुप इंद्र सहित समस्त देवताओं की दानवों पर विजय हुई रक्षा विधान के समय निम्न लिकित मंत्रो चार किया गया था जिसका आज भी विधिवत पालन किया जाता है येन बद्धो बली राजा दानवेंद्रो महाबल दानवेंद्रो माचल माचल इस मंत्र का भावार्थ है कि दानवों के महाबली राजाबली जिससे बांधे गए थे उसी से तुम्हें बांधता हो ये रक्षे रक्षा सुत्र तुम चलायमान ना हो चलायमान ना हो ये रक्षा विधान श्रवन मास की पूर्णिमा को प्रातहकाल संपन किया गया यथा रक्षा बंधन अस्तित्व में आया और श्रवन मास की पूर्णिमा को मनाया जाने लगा